हर मिडिल क्लास लड़का ये चाहता है कि अपने सपनों को पूरा करने के लिए वो कभी घर वालों के ऊपर बोझ ना डाले। भगवान को बोला, भगवान एक मौका दे दो, केवल एक मौका दे दो कि मैं किसी तरह से सेल्फ डिपेंडेंट हो पाऊं। जहां लोगों का एनुअल पैकेज होता है या इतना वो सेव कर लेते हैं, उससे ज्यादा मेरे ऊपर कर्जा हो चुका था। अब चाहे कुछ भी हो जाए, अगले दो साल के अंदर मैं कामयाबी का शिखर हासिल करूंगा। मात्र अगले ग्यारह महीने के अंदर Bizgurukul एक मिलियन डॉलर startup बन गया। इस पूरे सफर में ये तीन एम थे जिन्होंने मुझे मदद की, जिसको अगर आपने भी इस्तेमाल किया तो आप अपनी लाइफ में ना कि सिर्फ Entrepreneur बन सकते हैं बल्कि एक कामयाब Entrepreneur बन सकते हैं। छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह, शहर मेरठ। आप लोगों ने अमूमन बहुत सारी शादियां अटेंड की होंगी और शादियों में जनरली सीन क्या रहता है कि लड़का और लड़की यानी दूल्हा और दुल्हन के रिश्तेदार सब तैयारियों में लगे होते हैं। लेकिन इस शादी का सीन कुछ डिफरेंट था। यहाँ पे बीस पच्चीस रिश्तेदार एक लड़के को बिठा के उसके आसपास घेरा लगा के उसे ये कन्विंस करने में लग रहे थे कि तू अपना Business बंद कर दे और वो सरकारी नौकरी पकड़ ले जो तूने अभी क्रैक की है। मुझे लगता है आपको गेस करने की जरूरत नहीं पड़ी होगी, वो लड़का मैं था। और मैं वहां पे किसी ना किसी तरह से अपने आंसू रोकने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उन रिश्तेदारों का एक-एक ताना मेरे सीने के आर पार जा रहा था। किसी को भी विश्वास नहीं था कि मैं मेरे Business में कामयाब हो सकता हूं, लेकिन मुझे खुद पर और अपने सपने पे पूरा भरोसा था। और मुझे इस बात का पक्का यकीन था कि जो सपना मैंने नाइन्थ स्टैंडर्ड में लिया था कि मैं एक दिन Entrepreneur बनूंगा, मैं उस सपने को जरूर पूरा करूंगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मेरी कहानी से आपको यह सीखने को मिलेगा कि अगर अपने सपने को पूरा करने की जिद है तो आप उसे कैसे अचीव कर सकते हैं, और अगर आप सच में जिद्दी हैं तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी चूमेगी। और वीडियो के एंड में आपको यह भी पता लगेगा कि अगर आप खुद का Business स्टार्ट करना चाहते हैं तो कैसे करें, और अगर उसे ग्रो करना चाहते हैं तो उसकी भी ढेर सारी टिप्स आज आपको इस स्टोरी में मिलेंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rohit Sharma, मैं Delhi का रहने वाला हूं, यहीं पे पला बढ़ा और मेरे फादर एक गवर्नमेंट सर्वेंट हैं। बात मैं आपको बता रहा था नाइन्थ स्टैंडर्ड की, जब मैंने एक Entrepreneur बनने का सपना लिया। मैं केवल चौदह साल का था और शुरू से ही पढ़ाई में बहुत अच्छा था, लेकिन धीरे-धीरे पढ़ाई से मन हटने लग गया। क्यों? क्योंकि मैंने ये देखा कि मेरे घर में बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होने लग गई थी और उस फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से मेरा पढ़ाई में ध्यान नहीं लग पा रहा था, क्योंकि मैं केवल एक चीज़ चाहता था कि मेरे घर में वो सारा सुख और समृद्धि हो। मैं ये देखता था कि पैसे की प्रॉब्लम की वजह से स्कूल की फीस अक्सर लेट हो जाती थी, किसी शादी या फंक्शन में जाना होता था तो ऐसा फील होता था कि मानो खुशी का मौका नहीं बल्कि कोई टेंशन की बात हो गई हो, और इसी तरह की कई सारी परेशानियां मुझे झेलनी पड़ती थी।
उसकी जगह पे जब मैं दूसरे रिश्तेदारों को देखता था तो उनकी लाइफ बहुत अच्छी थी क्योंकि वो लोग Business करते थे और उनके पास अच्छा खासा पैसा था। और इसीलिए मैं उस वक्त ढूँढने लग गया कि मुझे कोई ना कोई मौका मिले जिससे मैं कुछ पैसा कमा के अपनी फैमिली को फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकूँ। मैं बचपन से ही स्टेज पे बहुत अच्छा था बोलने में, पब्लिक स्पीकिंग का मुझे बहुत शौक था और इसी वजह से मुझे एक बार स्कूल में मौका मिला एक स्पीच कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने का। मैंने वहां पार्टिसिपेट किया और सेकंड प्राइज जीता। सेकंड प्राइज जीतने में जो प्राइज था वो एक लिफाफे के रूप में मुझे मिला और जैसे ही मैंने वो लिफाफा खोला उसके अंदर चार सौ सौ के नोट थे। उस प्राइज में मुझे चार सौ रुपये मिले और आप अभी भी देख पा रहे होंगे कि मेरी आंखों में वो चमक और चेहरे पे खुशी है, क्योंकि वो मेरे लिए मेरी जिंदगी का शायद सबसे कीमती लम्हा था, क्योंकि उस चार सौ रुपये की वजह से मैं मेरी फैमिली को सपोर्ट कर पाया और हम एक फंक्शन में जा पाए। और मैं आज भी इस बात को मानता हूं कि मुझे मेरे टेंथ स्टैंडर्ड में 91% स्कोर करके भी वो खुशी नहीं मिली जितनी उस दिन उन चार सौ रुपयों से मिली। जैसे तैसे मैंने खुद को पुश किया और एक ठीक ठाक से इंजीनियरिंग कॉलेज में मेरा एडमिशन हुआ। बीटेक जब मैं कर रहा था तो पहले साल के अंदर मैं फिर से उसी खोज में जुट गया कि मुझे कोई ना कोई मौका मिल जाए जिससे मैं मेरी फैमिली को सपोर्ट कर सकूं। लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद भी कोई ढंग का मौका मुझे नहीं मिला। पर वो दिन मुझे आज भी याद है। फर्स्ट ईयर ऑलमोस्ट एंड हो रहा था और मैं Delhi में कश्मीरी गेट मेट्रो स्टेशन के एस्केलेटर से नीचे उतर रहा था और नीचे उतरते उतरते मैंने ऊपर देखा और भगवान को बोला, भगवान एक मौका दे दो, केवल एक मौका दे दो कि मैं किसी तरह से सेल्फ डिपेंडेंट हो पाऊं। और यकीन मानिएगा वो कहावत बिल्कुल सच है कि अगर आप किसी चीज को सच्चे दिल से चाहते हो तो कायनात उसको आपसे मिलाने में लग जाती है। सिर्फ सात दिन के अंदर मुझे एक मौका मिला। मैं अपने कॉलेज से बस घर की तरफ जा रहा था, बाहर निकला ही था कि एक अननोन इंसान ने, एक अनजान शख्स ने मुझे रोका। उसने मुझसे कुछ बातचीत करी और वहां से मुझे पता लगा एक ऐसे Business मॉडल के बारे में जो मेरे लिए एक बहुत जबरदस्त और पहला माइलस्टोन बन गया। वो इंडस्ट्री थी डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री, जिसमें एक मैन्युफैक्चरर अपने प्रोडक्ट को डायरेक्टली कस्टमर तक पहुंचाता है और उस प्रमोटर को उसमें से शेयर मिल जाता है। इस Business मॉडल को समझने के बाद मुझे ये यकीन हो गया कि यहां से मैं वो सारी skills डेवलप कर सकता हूं जो मुझे आगे Entrepreneur बनने में हेल्प करेंगी। लेकिन इस अपॉर्चुनिटी के साथ एक बहुत बड़ा चैलेंज भी मेरे सामने आया और वो चैलेंज ये था कि इसमें स्टार्ट करने के लिए मुझे दस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट की जरूरत थी। अब जाहिर सी बात है मेरे पास तो एक रुपया भी नहीं था इन्वेस्ट करने के लिए। तो मैंने सोचा कि मैं ऐसा क्या करूं कि वो दस हजार रुपये आए। घर वालों से मांग नहीं सकता और कोई सोर्स मेरे पास है नहीं, और बहुत बड़ा डर भी लग रहा था क्योंकि रिस्क भी बहुत बड़ा था। लेकिन उस वक्त मैंने एक लाइन सोची जो मेरे लिए मेरी पूरी जिंदगी में कामयाबी का सबसे बड़ा मूल मंत्र बन गई, वो ये कि ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा। मैंने ये सोचा कि किसी न किसी तरीके से मैं दस हजार रुपए अपने दोस्तों से उधार ले लेता हूं।
अगर कुछ अच्छा हो गया तो उनको ये पैसे आराम से रिटर्न कर दूंगा, और अगर मान लो मैं इस Business में फेल हो गया तो भी किसी न किसी तरह से ट्यूशन पढ़ा के दोस्तों को ये पैसे मैं लौटा दूंगा। और ऐसा करके मैंने मेरी लाइफ का पहला सबसे बड़ा रिस्क लिया उन दस हजार रुपए का। तो ये Business स्टार्ट करने के बाद कॉलेज खत्म होते ही हर रोज मैं Delhi के एक कोने से लेके दूसरे कोने तक जाता था अपने Business को डेवलप करने के लिए। कभी बस में, कभी मेट्रो में, भूखे प्यासे, सर्दी गर्मी, धूप बरसात, कैसा भी मौसम हो, मैंने ये रूल बना लिया कि मुझे हर रोज काम करना ही करना है। और उसकी वजह से मुझे sales, marketing, leadership, human psychology, business, इन सब के बारे में बहुत अमेजिंग बातें और skills सीखने को मिली, जिन्होंने मेरी ज़िंदगी को एक ज़बरदस्त डायरेक्शन दी। तो मेरा कॉलेज कंप्लीट हुआ 2014 के अंदर और अगले तीन सालों में मैंने कुछ छोटे-छोटे startups करने की कोशिश की। उन startups के लिए मैं घर से पैसा नहीं लेना चाहता था। और आप जानते हैं ये वाली बात कि हर मिडिल क्लास लड़का ये चाहता है कि अपने सपनों को पूरा करने के लिए वो कभी घर वालों के ऊपर बोझ ना डाले। मैंने भी ऐसे ही किया। अपने उस पहली दस हज़ार की इन्वेस्टमेंट में भी मैंने घर वालों को परेशान नहीं किया था और इस वक्त भी मैंने ये सोचा कि नहीं, मैं अपने दम पर अपना Business करूंगा। दोस्तों से उधार लिया, Business किया, नहीं चला। फिर से उधार लिया, Business किया, नहीं चला। और ऐसा करते करते मेरे ऊपर चार लाख रुपए का कर्जा हो गया। सत्ताईस साल की उम्र में जहां लोगों का एनुअल पैकेज होता है या इतना वो सेव कर लेते हैं, उससे ज्यादा मेरे ऊपर कर्जा हो चुका था। और इसी वजह से मेरे घर वालों ने मुझे फोर्स करना शुरू किया कि अब तुझे गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम देना चाहिए। तो घर वालों के प्रेशर करने पे मैंने उस गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम दिया और उसको क्लियर भी कर लिया। और फिर दिन आया 2017 26 अक्टूबर, शहर मेरठ, जहां पे उस शादी में वो सारे रिश्तेदार मुझे बैठ के ये समझा रहे थे कि तेरे Business से जो भी थोड़ा बहुत मुनाफा आ रहा है उसको बंद कर दे और गवर्नमेंट जॉब कर, ताकि तेरी लाइफ सेफ रहे, सिक्योर रहे। लेकिन अंदर का जो Entrepreneur Rohit Sharma था ना, वो ये कह रहा था कि मुझे सेफ और सिक्योर लाइफ नहीं चाहिए, I want a life of freedom. मैं अपनी शर्तों पे, अपनी आजादी के साथ अपनी जिंदगी जीना चाहता था। उस दिन मैंने खुद से ये कमिटमेंट की कि अब चाहे कुछ भी हो जाए, अगले दो साल के अंदर मैं कामयाबी का शिखर हासिल करूंगा। मैंने फिर से मेहनत करना स्टार्ट किया और अब की बार एज अ ट्रेनर मुझे बहुत अच्छी सक्सेस मिलना शुरू हो गई। मैं ट्रेनिंग का Business करने लग गया और 2019 का अंत होते होते मैंने एक नया startup भी लॉन्च किया मेरे कुछ दोस्तों के साथ मिलके, जो इको फ्रेंडली सेगमेंट के अंदर था। Business अच्छा चल रहा था, धीरे धीरे ग्रोथ भी आने लग गई थी कि उसी दौरान 2020 जनवरी में मेरा एक दोस्त ऋत्विज मेरे पास आया एक डिजिटल Business का आइडिया लेके। हम दोनों मिलकर हमारे मेंटर मिस्टर केशवलाल के पास गए और तीनों ने मिलकर उस आइडिया को डिस्कस किया। वो आइडिया हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि उस आइडिया में हिंदुस्तान को डिजिटली स्किल्ड बनाने की पोटेंशियल था। हम लोगों को वो एजुकेशन दे सकते हैं जो आज का यंगस्टर चाहता है।
हमने इस Business को बिल्डअप करना स्टार्ट किया और चीजें बस लॉन्च होने ही वाली थी कि तभी के तभी कोविड हुआ और पूरा का पूरा देश लॉकडाउन में चला गया। अब हमारे पास दो रास्ते थे, या तो सारी चीजें ठीक होने का इंतजार करते रहें या फिर हर बार की तरह एक मंत्र सोचें कि ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, फेल ही तो हो जाएंगे ना, फिर से कुछ नया कर लेंगे। और इस सोच के साथ हमने 24 मार्च 2020 को लॉन्च किया Bizgurukul को। कोविड था, लेकिन उसके बावजूद हमने मेहनत करना स्टार्ट कर दिया और अगले एक साल में मैंने हर रोज एक वेबिनार लिया। मैं और मेरी पूरी टीम मिलके हमने भूख, प्यास, तबीयत कितनी भी खराब है, सर दर्द हो रहा है नहीं हो रहा है, किसी की चिंता नहीं करी। हमने बस एक चीज पे फोकस किया कि जहां बाकी लोग घर पे बैठ के नेटफ्लिक्स देख रहे थे या लूडो खेल रहे थे, हम लोग उस दौरान बैठकर लोगों के लिए बहुत सारी क्वालिटी ट्रेनिंग्स बना रहे थे और अपने सपोर्ट सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे, जिससे कि Bizgurukul में आने वाला हर एक स्टूडेंट बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन ले सके। और इसी मेहनत का ये रिजल्ट निकला कि मात्र अगले 11 महीने के अंदर Bizgurukul एक मिलियन डॉलर startup बन गया, यानी एक ऐसा Business जिसका एक साल के अंदर अंदर लगभग 8 से 10 करोड़ का टर्नओवर हो गया। तो 400 रुपए के पहले कैश प्राइस को जीतने से लेकर दस हजार रुपए उधार में लेके इन्वेस्ट करने से एक साल के अंदर 10 करोड़ की कंपनी बनाने तक, इस पूरे सफर में ये 3 एम थे जिन्होंने मुझे मदद की। और ये 3 एम एक ऐसा ब्रह्मास्त्र है जिसको अगर आपने भी इस्तेमाल किया तो आप अपनी लाइफ में ना कि सिर्फ Entrepreneur बन सकते हैं बल्कि एक कामयाब Entrepreneur बन सकते हैं। तो पहला एम है मनी, पैसा। मैंने हमेशा पैसे को एक टूल और ताकत की तरह समझा। अक्सर मैं लोगों को देखता हूं कि पैसे को लेकर बड़ा डर जाते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि कुछ बड़ा अगर Business करना है तो उनके पास बहुत सारा पैसा होना चाहिए। नहीं, अगर आप अपना Business स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले एक सही इनकम सोर्स की जरूरत है। अपने लिए या तो एक जॉब ले लीजिए या फिर एज अ फ्रीलांसर कोई भी अपना काम कीजिए जिससे कि आपके पास एक रेगुलर इनकम हो। उसके बाद जो आपके पास पार्ट टाइम में अब टाइम बचेगा उसको आप यूज कीजिए अपना Business डेवलप करने के लिए, क्योंकि इसमें वक्त लगता है। कभी भी आपको Business को लेके इसको ओवर एस्टिमेट नहीं करना है या ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पैसे से रिलेटेड ये कि तब तक फुल टाइम Business में ना आए जब तक आपके पास 6 महीने का फाइनेंशियल बैकअप ना हो, वरना जैसे ही कोई प्रॉब्लम आएगी आपको Business को क्विट करना पड़ जाएगा और आपको लॉस हो जाएगा। इसलिए बेस्ट ये है कि कैलकुलेटेड रिस्क लें।
बात करते हैं दूसरे एम की। दूसरा एम है माइंडसेट। अपनी लाइफ में एक माइंडसेट अडॉप्ट कर लीजिए कि अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आपको फिजिकल, मेंटल और इमोशनल चैलेंजेस के सामने झुकना नहीं है। मेरी लाइफ में ये तीनों आए थे और मैंने इन तीनों को ओवरकम किया क्योंकि मेरा ध्यान केवल और केवल मेरे सपने पे था। तो एक स्ट्रॉन्ग माइंडसेट कैसे बनाएं, उसके लिए मैं आपको तीन बहुत सॉलिड टिप्स दे रहा हूं। सबसे पहला, अगर आपको अपने Business को ग्रो करना है तो एक ग्रोथ माइंडसेट आपको अपनाना पड़ेगा और वो माइंडसेट आपको मिलेगा सक्सेसफुल बिजनेसमैन और Entrepreneurs से सीखकर। कैसे सीखें? आप उनसे जाके उनकी वर्कशॉप्स अटेंड कर सकते हैं, उनकी बुक्स पढ़ सकते हैं, उनके पॉडकास्ट सुनिए और अगर उनके कोर्सेज हैं तो वो कोर्सेज भी जरूर लीजिए। इस तरीके से आप कामयाब लोगों से सीख पाएंगे कि कामयाबी कैसे हासिल की जाती है। दूसरी टिप वो ये कि आप नेटवर्किंग इवेंट्स के अंदर जाएं। मुझे आज भी याद है कि कॉलेज में जब सैटरडे संडे को मेरे दोस्त पार्टी किया करते थे, मैं जाके फ्री वर्कशॉप्स और ट्रेनिंग्स अटेंड करता था, सिर्फ सीखने के लिए नहीं बल्कि और लोगों के साथ कॉन्टैक्ट डेवलप करने के लिए। और ऐसे इवेंट्स में जाके मुझे ऐसे बहुत सारे Entrepreneurs और बहुत अच्छी अच्छी पर्सनालिटीज के साथ मिलने का मौका मिला, जिन लोगों से मैं आज भी कई तरह की राय लेता रहता हूं, जो मुझे मेरी लाइफ में ग्रो करने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। तो नेटवर्किंग आपका बहुत स्ट्रॉन्ग टूल हो सकता है। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट टिप, एग्जीक्यूट करें। जो भी कुछ आप सीख रहे हैं उसे फटाफट इंप्लीमेंट कर दें। एक्शन लेना बहुत जरूरी है। इसके लिए एक मूल मंत्र आपको देता हूं, फेल फास्ट। जितना जल्दी आप फेल होंगे उतना ही जल्दी आप लाइफ के इंपॉर्टेंट लेसन सीखेंगे, जिस पे इंप्रूव करके आप अगली बार कामयाबी हासिल कर सकते हैं। और अक्सर मैं लोगों को देखता हूं कि वो फेल होने से डरते रहते हैं, वो एक परफेक्ट टाइम का वेट करते हैं कि मैं सब कुछ सीख लूं, एक डेढ़ साल का वेट कर लूं, जैसे ही सब कुछ परफेक्ट होगा मैं अपना Business लॉन्च करूंगा और रातों रात अमीर बन जाऊंगा। ऐसा नहीं होता है। ये तो ऐसी बात हो गई कि आपको Delhi से लेके गुड़गांव जाना है और आप वेट कर रहे हैं कि रास्ते के सारे के सारे सिग्नल ग्रीन हो जाएं एक साथ, तब मैं घर से गाड़ी निकालूंगा। क्या ऐसे आप कभी गाड़ी घर से निकाल पाएंगे? नहीं। और इसीलिए 99% लोगों की Entrepreneurship की गाड़ी कभी निकल ही नहीं पाती, क्योंकि वो परफेक्ट टाइम का वेट करते रहते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, जो भी आप सीखें उसे इमीडिएटली अप्लाई कर दें। अब बारी आती है तीसरे एम की। ये तीसरा एम मेरी जिंदगी को और मेरी सक्सेस को शेप करने में सबसे पावरफुल मंत्रा रहा है और ये है मेंटरशिप। मैंने हमेशा अपना पैसा और टाइम रेगुलरली इन्वेस्ट किया है मेंटरशिप लेने के अंदर। तो एक अच्छा मेंटर कैसे मिले, उसके लिए ये तीन टिप्स आपको बहुत हेल्प करेंगी। नंबर एक, मेंटर उसे चुनिए जो आपकी फील्ड के अंदर, जिसमें आप Business करना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, उसमें ऑलरेडी सक्सेसफुल हो। नंबर टू, मेंटर उसे चुने जो आपकी कामयाबी से खुश हो, जेलस ना हो। इसलिए मैं अक्सर रिकमेंड करता हूं कि अपने रिश्तेदारों को अपना मेंटर मत बनाना, अनलेस आप फैमिली Business में हो तो।
और नंबर थ्री, आपके मेंटर के साथ आपकी वाइब्स मैच हो जानी चाहिए। इस मेंटरशिप के मंत्र को ही मैंने Bizgurukul के साथ मिलकर अपना मिशन बना लिया और इस मिशन पे काम करते करते हमने लोगों को एम्पावर और ट्रांसफॉर्म करना शुरू किया और इसकी वजह से आज हम लगभग दो लाख लोगों को ट्रेन कर चुके हैं, उनको अपनी सर्विसेज दे चुके हैं और अब हमारा मिशन है कि अगले तीन साल के अंदर हम एक मिलियन लोगों तक पहुंचे, यानी दस लाख लोगों को एम्पावर करें जिससे कि वो दूसरों की लाइफ को और बेहतर बना सके। तो इन दी एंड मैं आपको कामयाबी के तीन मूल मंत्र देना चाहता हूं। सबसे पहला, आपकी उम्र और आपकी करंट सिचुएशन ये कभी भी आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकते। आपका फ्यूचर क्रिएट करना केवल आपके हाथों में है। नंबर टू, कंटिन्यूस लर्निंग और कंसिस्टेंट एक्शन को आप अपनी जीवन का मूल मंत्र बना लीजिए। रेगुलर सेल्फ इंप्रूवमेंट में काम कीजिए और इसे अप्लाई करते रहिए। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट, लाइफ में कामयाब होना है तो मेहनत का दामन मत छोड़ना दोस्तों। जो मेहनत से पीछे हट जाते हैं वो लाइफ में कहीं आगे नहीं बढ़ पाते। तो ये थी मेरी जिंदगी की कहानी और आइए अब मिलकर हम और आप आपके जीवन की सक्सेस स्टोरी क्रिएट करते हैं और मिलके भारत को सुदृढ़ बनाते हैं। जय हिंद।